दोस्तों, हम सभी ने अपनी लाइफ में कभी ना कभी ऐसी स्थितियों का सामना जरूर किया होगा जब हमें बहुत डर लगा होगा। पर क्या आप जानते हैं कि डर सिर्फ ऐसा ही नहीं होता। बहुत से व्यक्ति ऐसे होते हैं जो अपने जीवन में कुछ अलग किस्म के डर के साथ जीते हैं। आज इस वीडियो में हम आपके साथ कुछ ऐसे ही डर यानी कि phobia के बारे में बात करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Philophobia, a fear of falling in love, यानी कि किसी के साथ प्यार में पड़ने या किसी के साथ इमोशनली कनेक्ट होने से डरना। इसके कई कारण हो सकते हैं, लेकिन सबसे कॉमन रीज़न पिछले समय में किसी व्यक्ति के द्वारा दिया गया घाव होता है। Vestiophobia, the fear of clothing. जिन लोगों को vestiophobia होता है उन्हें कपड़े पहनने का एक तर्कहीन डर होता है। यह डर इतना तीव्र और भारी होता है कि पीड़ित व्यक्ति कभी-कभी कपड़ों को अपनी स्किन से दूर रखने के लिए ढीले और बड़े कपड़े पहन लेते हैं और चरम मामलों में तो वे समाज से पूरी तरह से हट सकते हैं ताकि वे बिना कपड़ों के रह सकें। Glossophobia, the fear of public speaking. Friends, आपने ज़्यादातर लोगों के मुंह से यह बात सुनी होगी कि स्टेज पर जाकर जैसे ही मैं लोगों के सामने बोलने लगता हूं तो मेरे हाथ पांव फूल जाते हैं, मुझे समझ नहीं आता कि क्या करूं। तो समझ लीजिए, ऐसे लोग Glossophobia नामक phobia से पीड़ित होते हैं। इसका मतलब होता है लोगों की भीड़ में बोलने का भय। Selenophobia, fear of the moon. यदि किसी व्यक्ति को चंद्रमा से डर लगता है तो उसे सिलेनोफोबिया नामक phobia कहते हैं। ऐसे व्यक्ति को लगता है कि चांद लोगों में खतरनाक व्यवहार को प्रेरित करता है। इसका एक कारण बचपन में सुनी हुई पूर्णिमा और अमावस की रातों की जादू टोने से भरी कहानियां हो सकती हैं। Gynophobia, a fear of women. Gynophobia एक तर्कहीन डर है जो महिलाओं के आसपास होने पर एंजाइटी का कारण बनता है। इस phobia से ग्रसित लोग इसे समझते हुए भी इसे कंट्रोल नहीं कर पाते। पुरुष इस phobia से महिलाओं के मुकाबले ज़्यादा पीड़ित होते हैं, परंतु महिलाएं भी इससे अछूती नहीं हैं। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।